अब दिली के टिपटी से मनें सिसोदिया ने केंदर के डेवलेप्मेंट पोजेक्ट्स और आवासी परिसरों के निर्वान को लेकर अब धार्मिक कार्ट खेलना शुरू कर दिया है सिसोधिया ने दिली के LG विने कुमार सकसेना से अपील की है कि केंदर के प्रोजेक्ट के लिए मंदिर मजार और गुर्द्वारे को नहीं तोड़ा जाए सिसोधिया ने कहा है कि दिली में केंदर सरकार के अलग-अलग रेजिडेंशिल प्रोजेक्ट समेथ दूसरे डेवलप्मेंट कारियों को लेकर सरसट मंदिर छे मजार और एक गुर्द्वारा तोड़ने के लिए नोटिफाइ किये गए हैं सिसोधिया ने सभी धार्मिक स्थलो के नाम गिनाए और दिली पुलिस की रेपोर्ट का हवाला देते हुए धार्मिक स्थलो के तोड़े जाने पर दिली में दंगा भड़कने की आशंग का जताई है दार्मिक्स तलोग का डॉमेलोशन किया जो आने की बजाए उसका डिजाइन बदला जाए यह कहना है मने इससे सो दिया कर आए जोकि रिलिजिस सेंटिमेंट से जुड़े हुए हैं यह मसले सारे मैंने एक-एक मंदिर का मजार का गुर्दवारे का एक-एक का अध्यन किया कराया और मैंने देखा कि यह जो 67 मंदिर तोड़े जाने हैं छे मजार तोड़ी जानी है और एक गुर्दवारे तोड़ा जाना है उसके प्रभाव का भी मैंने अक्रन किया समाज में क्या कर रहा है मैंने पुलिस के रिपोर्ट्स भी पढ़ी जो अफसरन लगा के बेजी में अल्मोस्ट हर एक केस में कहा गया है पुलिस के और से कि हमारी लोकल रिपोर्ट्स बताती है कि यहां अगर इसको हम तोड़ते हैं तो यहां लोगों का विरोध होगा दंगे भी हो सकते हैं पत्थर में चलाया जाए इनका स्टक्चर में इनकी डिजाइन में चेंज किया जाए इंजिनिरिंग मौडन आर्किटेक्ट में हर चीज का समाध्वान है आज जब हम पेड़ों को लेकर इतना सेंटिमेंट रखते हैं कि पेड़ को भी नहीं काटना चाहते हैं और उसकी जगह से द बढ़कें भी बननी चाहिए, सब जरूरी है शहर के लिए, लेकिन हमें इस बात को ध्यान में रखके ही decision लेने पढ़ेंगे कि लोगों के sentiments ना भढ़कें और कोई ऐसी situation दुबारा ना हो जैसी हमने थोड़े दिन पहले कुछ साल पहले दिल्ली में देखी.